ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। कार्तिक मास की कहानियाँ, विनायक जी की कथा। एक विनायक महाराज थे, चुटकी में चावल कुलिया में दूध लिए फिर रहे थे। कोई मेरी खीर बना दो, कोई मेरी खीर बना दो, कोई ना बनावे। सबसे कहते घूम रहे थे, जरा से दूध चावल की कैसे खीर बने। एक बुढ़िया थी, बोली ला बेटा मैं बना देती हूँ। बुढ़िया बाहर जाने लगी तो बोले कहाँ जा रही है बेटा, बर्तन मांग के लाऊं। बोले देख तेरे घर में अंदर देखा तो दूध का टोकना भरा है, चावल की परात भरी है, चूल्हा जला के खीर बनाई, खीर निकलने लगी। बहू ने कटोरा भर के किवाड़ के पीछे विनायक बाबा का छींटा लगा के खा ली। जब सारी खीर बन गई, बुढ़िया बोली आ बेटा जीम ले, मैंने तो खा ली, कब खाई? तब तेरी बहू ने खाई। बुढ़िया बोली तैने खीर जूठी कर ली? हाँ जी, खीर निकल रही थी तो मैंने कटोरा भर के विनायक जी का छींटा लगा के खा ली। विनायक से बुढ़िया बोली अब क्या करूं? गणेश जी बोले खा और बांट। बुढ़िया खीर बांटने लगी तो दुनिया चर्चा करने लगी, कल तो बुढ़िया की भूखी मरती थी और आज खीर बांट रही है। झोपड़ी को लात मारी तो महल बन गया, खूब धन हो गया। जैसे विनायक बाबा बुढ़िया के टूटा वैसा विनायक बाबा सब पर टूटे, विनायक बाबा सबके घर भरे। कहते सुनते हुंकारा भरते रहना। बोलिए विनायक भगवान की जय।